Good morning all of you. Let us continue with our question number 3, divide. उसमें क्या करना है? डिवीजन करना है आपको। यहाँ पे जैसे दिखाया गया है वैसे ही आपको अपनी सप्लीमेंट्री में भी लिखना है। सो, आपको क्वेश्चन दिया गया होगा इतना, in bracket 360 and out of bracket 4। मतलब इसको क्या बोलते हैं हम, कैसे रीड करना है? 360 डिवाइड बाय 4। तो अभी क्या करेंगे हम, यहाँ पे क्या है फर्स्ट डिजिट 3 और 3 is less than 4, तो हम यहाँ पे 2 डिजिट का यूज करेंगे। तो क्या होगा, यहाँ पे कौन सा नंबर हुआ 36। देखिए यहाँ पे मेरे पॉइंटर पे कौन सा नंबर हुआ 36। तो हम क्या करेंगे, 4 के टेबल में 36 को फाइंड आउट करेंगे। सो 4 नाइन are 36। सो 4 यहाँ पे रखेंगे 9, कहाँ पे 6, 6 के ऊपर टेंस डिजिट पे। ओके, सो 4 नाइन are 36, 36 कहाँ पे रखेंगे, below at the 36। Now do subtraction, 36 minus 36, और you can use this method, 6 minus 6 is 0, 3 minus 3 is 0। Okay, अभी यहाँ पे हमें मिला 2 0। अभी क्या है, यहाँ पे एक 0 बचा है, उसको हम नीचे रखेंगे और 0 को 4 से डिवाइड करेंगे। सो 0 को 4 से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, 0। तो यहाँ पे रखेंगे हम 0। सो क्वेश्चन क्या आया हमारा, 90। ओके, और रिमाइंडर क्या आया, 0। तो आपको अपना एक क्वेश्चन पूरा होते ही नीचे लिखना है quotient is equal to 90 and remainder is equal to 0। समझ में आया सबको सप्लीमेंट्री में कैसे लिखना है? जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया है वैसा ही आपको अपनी सप्लीमेंट्री में लिखना है। Okay, now second, 570 divide by 5। 570 divide by 5, first digit is 5, so 5 ones are 5। क्या करेंगे यहाँ पे 1 and 5 below the 5, 5 minus 5 is 0। अभी क्या करेंगे, यहाँ पे 0 आ गया तो अभी हम 7 को यहाँ पे रखेंगे। ओके, अभी 7 है यहाँ पे, सो 5 वन जार 5 एंड 5 टू जार 10, 10 तो बड़ा हो गया 7 से, तो अभी क्या करेंगे हम 5 वन जार 5 का ही यूज करेंगे। अभी करेंगे हम subtraction, so 7 minus 5 is 2। Okay, अभी two is less than five, तो अभी हम यहाँ पे डिवीजन नहीं कर सकते, तो हम क्या करेंगे, जीरो को यहाँ पे रखेंगे। आपको एरो भी शो करने हैं, ओके, सब इंडिकेट करना है आपको अपनी सप्लीमेंट्री में। अभी हमें कौन सा नंबर मिला, देखिए यहाँ पे पॉइंटर पे कौन सा नंबर मिला, ट्वेंटी मिला। वेरी गुड। तो अभी डिवीजन हो सकता है, yes we can do division. So five four are twenty. Okay, now twenty minus twenty is zero. So what is our quotient? Quotient is one hundred fourteen and remainder is zero. आपको ये आंसर लिखना नहीं भूलना है, इसका पूरा एक मार्क है। Okay, now next one, nine hundred sixty divide by nine. Nine hundred sixty divide by nine. So यहाँ पे first digit is nine, nine one ज़ा nine, so nine minus nine is zero हुआ, नाइन माइनस नाइन इज जीरो। अभी six down as it is. क्या हुआ यहाँ पे, ओनली सिक्स है, जीरो अभी नहीं देखना है आपको, क्या देखना है, देखिए यहाँ पे सिक्स। ओके, बट सिक्स क्या है, नाइन से छोटा है, तो हम यहाँ पे डिवीजन नहीं कर सकते, राइट। तो हम सिक्स को भी डाउन करेंगे, लेकिन उसके पहले हमें क्या करना है, ऊपर एक जीरो रखना है, क्योंकि हम ऐसे ही ये डिजिट को डाउन कर रहे हैं। सो सिक्सटी आया, अभी क्या होगा, nine six are fifty four, nine six are fifty four, sixty minus fifty four is six. Okay, so quotient is one hundred six and remainder is six, right? Let us move to the next fourth one. seven hundred thirty-two divided by eight. So यहाँ पे first digit is seven. seven is less than eight. So we have to use this two digits, seventy-three. So eight nines are seventy-two. तो कहाँ पे रखेंगे, सेवेंटी थ्री के एग्जैक्ट नीचे सेवेंटी टू को लिखेंगे और करेंगे subtraction. Three minus two is one, seven minus seven is zero. क्या मिला यहाँ पे, वन। ओके, और two down as it is. Now again eight ones are eight, because eight twos are is sixteen and sixteen is greater than twelve. So we have to use eight ones are eight. Now twelve minus eight is four. Okay, what is the quotient? Quotient is ninety-one and remainder is four. Very good. And here is the last one, eight hundred thirty-eight divided by six. eight hundred thirty-eight divided by six. six ones are six. eight minus six is two. three down as it is.
Here is 23. 6 threes are 18. 23 minus 18 is 5. 8 down as it is. Okay. 6 nines are 54. 8 minus 4 is 4. 5 minus 5 is 0. Quotient क्या मिला? 139 and remainder is 4. समझ में आया सबको? ऐसे ही आपको डिवीजन की प्रैक्टिस करनी है और सप्लीमेंट्री में भी ऐसे ही लिखना है। Okay, bye, have a good day.